भारतिय समीद्हान से पूछे जाने वाले कुछ महत्पूर्ण प्रस्थों पर हम बात करेंगे भारत का समीद्हान एकजाम 2030 में पुछे जाएगे लेस्टेट परस्थों है समीद्हान सभा का गठन कभ हुआ था जुलाई 1946 में हुआ था समिधान सभा के सदस्यों की कुल संख्यां 389 था समिधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 में था समिधान सभा के अस्थाई अध्यक्ष डौक्टर सशिदानन चिना था समिधान सभा के अस्थाई अध्यक्ष डौक्टर राजेंदर प्रसाद समीधान सभा में समीधान का पर्थम वाचन 4 नमंबर से 9 नमंबर 1948 में था समीधान सभा में समीधान का दूसरा वाचक 15 नमंबर 1948 से 17 अक्टूबर 1949 समीधान सभा में समीधान का तिसरा वाचन 14 नमंबर 1949 से 26 नमंबर 1949 समीधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी उनेशो पचास भारतिय समीधान को पारित किया गया 26 नमंबर उनेशो उन्चास भारतिय समीधान लागू हुआ 26 जनवरी उनेशो पचास समीधान सभा के राष्टिय गयान को अपनाया गया 24 जनवरी उनेशो पचास समीधान सभा के राष्टिये ध्वज को अपनाया गया 22 जुले 1947 समीधान निर्मान की परकिरिया में लगे वर्ष दू वर्ष 11 मेना और 18 दिन समीधान के निर्मान कारी में कुल व्याय 63,997 रुपई है मुल समीधान में भागों की संख्यां बाइस मुल समीधान में छोदो की संख्यां तीन सपंचान में छेद मुल समीधान में सुची की संख्यां आठनु सुची या भारतिय समीधान के पिता डॉक्टर भीमर अम्बेद कर